दमत्री शहर के रिसाई पारा में ओटो चालक की एक सिर्परे युवक ने चाकू से गोद कर बहरेमी से हत्या कर दी है हत्या के बाद आरूपी मोके से फरार है कानून में वस्ता की अंदेगी का नतीजा है कि एक बड़ी वारदार शहर के बीचो बीच हुई है सिर्परे युवक ने रविवार की राद तकरीबन दस वजे खाना खाकर घर से निकले नितिन राब चोहान को उसी के महले में चाकू से गोड डाला जिसके बाद ऐसी गंभीर हालत में घर पहुँचते ही उसकी मोथ हो गई शहर में घटी घटना के बाद लोगों ने पुलिस से खिलाफ काफी आक्रोश दिखा जा रहा है इस मामले में धमतरी SP का कहना है कि आरोपी युवक पहले भी नबाली कुम्र में भी आरोपी रहा है जो घटना को अंजाम देकर फरार है आरोपी को जल से जल पकड़ने की कोशिश पुलिस कर रही है आपको बता दे कि मृतक ओटो यूनियन का पूर्व अध्यक्ष निति ने कुछ महीने पहले ही सिर्फिर युवक को गाली गलोच करने से रोका था जिससे सिर्फिर युवक ने रंजिश बना डाला और आटो चालक के जान के पीछे पड़ गया जिसकी शिकायत ओटो चालक ने पुलिस में की थी साथ ही सुरक्षा की मांग भी की थी लेकिन पुलिस ने कारवाई करने की जहमत नहीं उठाई कारवाई नहीं होने पर करीब एक माह पहले ही उसने SP कारयाले में भी गुहार लगाई थी लेकिन पुलिस ने मामले को काफी हलके में ले लिया जिसके बाद सिर्फिर युवक ने पुरानी रंजिश का बदला लेने के लिए लोटर चालो को चाकु से हमला कर मोत के घाट उतार दिया है जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेड़िबल मैरिज पैलेस राजघराना और फानेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यो फो वेडिंग, लाँचिंग, पार्टी राजघराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसी ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवादी